तो आदाब, सत श्री अकाल, नमस्ते, कैसे हैं आप? होप करता हूँ आप सभी ठीक होंगे। तो आज जो मैं आपको story सुनाने जा रहा हूँ, एक क्लाइमैक्स ही है, एक क्लाइमैक्स story है, जिसका केमिस्ट्री मान लीजिए, क्या मान सकते हैं आप इसे, क्लाइमैक्स ही मान लीजिए ये story है। ये एक train की story है जो लापता हो गई थी, जिसका कभी कुछ पता ही नहीं चला। तो सन 1911 की बात है, जुलाई 14 जुलाई को एक train जेनेटी नाम कंपनी के ने बनाई थी, नई, इन इटली की बात कर रहा हूँ, ये रोम की बात है। जेनेटी नाम की train बनाई जो अति आधुनिक टेक्नोलॉजी से लैस थी और उन्होंने थ्री बोगीज थी उसमें। थ्री बोगीज में लगभग हंड्रेड बैठ सकते थे पैसेंजर। तो उन्होंने हंड्रेड अलग अलग पैसेंजरों को इनवाइट किया, जो वहाँ के मेन मेन लोग थे उनको इनवाइट किया कि आप आएँ और हमारी train की सुविधा फ्री में प्राप्त करें, क्योंकि वो अपने आप में ही एक पहली train थी जो उस टेक्नोलॉजी से लैस थी, बहुत अच्छी और नई अति आधुनिक, उस ज़माने की अति आधुनिक सर्विस मिलती थी उसमें। तो वो train चल पड़ी अपने निर्धारित समय पर। 106 टोटल उसमें आदमी थे, 100 पैसेंजर थे और 6 उसके क्रू मेंबर थे जो उसमें सर्विस, एक ड्राइवर हो गया और पाँच सर्विस प्रोवाइड करने वाले। तीन तीन बोगी थी और सब में लोग बैठ गए। ट्रेल चलने लगी, लोग बहुत खुश थे क्योंकि नई train थी तो उसको सर्विस भी बहुत अच्छी अं, उसके अंदर प्रोवाइड की जा रही थी लोगों को, तो लोग बहुत खुश थे। इसमें जाते जाते वहाँ एक पहाड़ था जिसमें एक सुरंग खोदी गई थी, लगभग हाफ माइल की वो सुरंग थी। तो उस train को सुरंग से बीच में होकर चलना था, बीच में जाना था और वहाँ से गुजरना था। लोम्बा लोम्बाटी स्टेट में वो पड़ती है सुरंग। तो हुआ कुछ यूँ कि train जैसे चलती गई चलती गई, सभी लोगों ने देखा, जो आपको मालूम है जब नई train चलती है तो लोग रास्ते में देखते हैं उस train को। तो बहुत सारे लोगों ने उस train को देखा, बहुत सारे लोगों ने खुशबी से तालियाँ भी बजाई, लेकिन हुआ कुछ यूँ, जब वो train उस गुफा के अंदर गई तो लोग इंतजार कर रहे थे कि वो गुफा के दूसरी तरफ निकलेगी तो लोग फिर देखेंगे उसको। तो हुआ कुछ यूँ कि वो train अंदर तो गई लेकिन कभी बाहर ही नहीं आई। थोड़ा टाइम गुजरने के बाद जो रेलवे डिपार्टमेंट है उनको भी हाथों पैरों की पड़ गई कि क्या हुआ है, train को क्या हुआ है। तो सभी जो उस उस वक्त का वहां लोम्बार्डी स्टार था, स्टाफ था, वो वहां गया, उसने गुफा के अंदर सभी छानबीन की और सभी छानबीन करने के बाद भी वो train उनको पता ही नहीं चली कि कहाँ चली गई।
वो सभी हैरान थे कि train गई तो आखिर गई कहाँ? train को कहाँ कहाँ गई? वो उन्होंने सुरंग एक एक चीज़ खोद मारी कि सुरंग में ही शायद कोई चीज़ हो जो किसी ने लूट ली हो train और कहाँ, लेकिन लूट कैसे सकता है? वो तीन की तीन बोगी और train सभी कुछ ही गायब था। अगर लूटा होता तो लोगों को ही लूटा होता, train तो वही होती, लेकिन train वही थी ही नहीं। तो इसकी इंक्वायरी चली। इंक्वायरी चलने से देखा गया कि कुछ हाथ ही नहीं आ रहा। तो तभी वहाँ दो आदमी आए जिन्होंने ये दावा किया कि वो उस train में शामिल थे। तो उनसे पूछा गया कि क्या हुआ था उस train को। तो उन्होंने बताया कि जब वो गुफा के अंदर train इंटर कर रही थी तो उनको कुछ अजीब सी आवाज़ सुनाई दी और कुछ धुआँ दिखाई दिया और उन्होंने डर के मारे उस train से छलांग लगा दी। गुफा से इंटर करने से पहले ही उन्होंने train से छलांग लगा दी। तो जब इंक्वायरी की गई तो ये सही पाया गया कि वो दो कस्टमर दो पैसेंजर वो उसके train में ही थे। train में ही थे तो ये सिद्ध हो गया कि हाँ भाई कुछ तो गड़बड़ है। इस बात से कुछ ही दिनों के बाद मैक्सिको की एक डॉक्टर थी जिन्होंने कहा कि ठीक उसी दिन, उसी टाइम पर मैक्सिको में उसके बाद पास 104 मरीज़ आए थे जो दिमागी तौर पर ठीक नहीं थे। तो दिमागी तौर पर ठीक ना होने के कारण उन्होंने उनको सीरियसली नहीं लिया, लेकिन बाद में वो सभी के सभी गायब हो गए और किसी को पता ही नहीं चला कि वो 104 पैसेंजर गए कहाँ। और ये बात जब इटली में आई, सभी लोग डर गए कि ये कैसे हो सकता है। ये तो श्योर था कि गा, गाड़ी में 106 लोग सवार थे, दो ने छलांग लगाती थी तो बचे 104। अगर 104 थे तो वो मैक्सिको में कैसे पहुँच गए? ये बात सभी को हैरान कर देने वाली थी कि ये कैसे हो गया। और ये भी बात आ रही थी कि इस train को अलग अलग समय में अलग अलग कंट्रीज़ में भी देखा गया है। ये ऐसा माना जाता है कि ये 1840 में इस train को बनने से इकहत्तर साल पहले भी मैक्सिको में इसी train को इसी इंजन के साथ देखा गया है, जो लिखती रूप में उनके पास दस्तावेज़ हैं। को इस train को पहले भी देखा गया है। तो अब 2020 में 109 साल बाद भी ये mystery सॉल्व नहीं हो पाई। लेकिन माना यही जा रहा है कि जब ये train गुफा के अंदर गई और वहाँ टाइम जोन में एंटर कर गई, तो हो सकता है लोगों का मानना है टाइम जोन में एंटर करने के बाद वो अलग अलग टाइम पर अलग अलग कंट्री में दिखाई देती है।
और इस, ये एक बिल्कुल सच्ची घटना है और इसका सभी प्रमाण जो है इटली में है और इटली में अभी भी इस train को लेकर mystery है और अभी भी इनकी इंक्वायरी हो रही है कि आखिर ये train गई और गई कहां। तो बस आज की कहानी इसी तरह खत्म होती है। मैं भी सस्पेंस में हूं, आप भी सस्पेंस में है कि उस train का हुआ क्या। आखिर पूरा इटली ही सस्पेंस में है कि उस train का आखिर हुआ तो हुआ क्या, लेकिन आज तक किसी को यह मालूम पड़ा ही नहीं। तो दोस्तों, आपका हमारा चैनल देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको हमारी बातें, हमारी कहानियां सभी पसंद आ रही हैं, मैं आपको पहले भी बता देना चाहता हूं कि हमारा जो चैनल है वो सिर्फ एक वीडियो या एक ही मसले के लिए नहीं है। यहाँ पर vlog भी मिलेंगे, tech न्यूज़ भी मिलेगी, न्यूज़ भी मिलेगी, mystery स्टोरीज भी मिलेंगी। तो मैंने एक ही चैनल पे सभी कुछ देने की ठानी है और सभी कुछ बताऊंगा आपको एक ही चैनल में। मैं अलग अलग चैनल नहीं बुलाऊंगा, एक ही चैनल में ये सभी कुछ आया करेगा। तो अगर आपको हमारा चैनल पसंद है प्लीज इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।